आज मैं बना रही हूँ gajar ka Instant Aachar। इसे आप 10 मिनट के अंदर बना सकते हैं और एक या दो दिन के अंदर आप इसे खाना स्टार्ट कर सकते हैं। अभी तो सीज़न चल रहा है गाजर का। इसके लिए मैंने 300 ग्राम गाजर ली है। मैंने थोड़ी पतली पतली और लंबी गाजर ली है और हरी लहसुन की पत्तियाँ ली है। मैंने इनके दोष धो कर के अच्छे से सुखा के रखा है। एक जार ले लेंगे आप मीडियम साइज़ का, जिसमें आप अच्छे से इसे मिक्स कर सकें। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए गाजर को मैंने धो के तो रखा था, लहसुन की पत्तियों को भी धो के रखा था। इन्हें छील लेंगे। अच्छे से सारी छील के ऊपर और नीचे के किनारे आपको काट लेना है और उसके बाद इसे आप लंबे लंबे पीसेस में काट लेंगे। तो ये जो अचार है ये sindhi style में बनाया गया है, ये बहुत टेस्टी बनता है। आप एक बार इसे बना के देखिए तो आपको खाना इस अचार के बिना अच्छा ही नहीं लगेगा। लेकिन इसे आप जैसे आज बना रहे हैं तो कल रात को या परसों सुबह आप यूज़ कर सकते हैं और तीन या चार दिन के अंदर आप इसे ख़त्म कर लीजिए, क्योंकि नहीं तो ये बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाता है, क्योंकि ये इंस्टेंट अचार है। तो आप इसे थोड़ा-थोड़ा बनाइए, तीन चार गाजर लेके भी आप इसे बना सकते हैं। ज़्यादा लोग हैं तो आधा आधा किलो बनाइए, दो तीन दिन में ख़त्म करिए और फिर आप इसे बना लीजिए। फ्रिज में आप इसे दो तीन दिन एक्स्ट्रा रख सकते हैं। तो अब मैंने इसे इस तरीके से पहले छील लिया, फिर इस तरीके से पीसेस कर लिए। अब जिस हिसाब से गाजर है, अगर बहुत ज़्यादा जाड़ा है तो उसे बहुत सारे पीसेस बनेंगे, लेकिन मेरा एडवाइस है कि इस तरीके से पतले गाजर लीजिए तो इसके तीन या चार लंबे लंबे पीसेस हो जाएंगे। इस तरीके से आप इन्हें काट लीजिए और सारी काटने के बाद आप इसका अचार तैयार कर लीजिए। देखिए इस तरीके से मैंने इसे काट लिया है। क्या है, अगर आप बहुत ज़्यादा थिक गाजर लेंगे तो उसका जो अंदर का वाइट पार्ट है वो ज़्यादा रहेगा और पतली गाजर में वाइट पार्ट कम रहता है। तो अब देखिए पूरा गाजर कट गया और ये पूरा ड्राई है। तो अब मैंने इसे जार में पहले गाजर डाल दूँगी। पूरा गाजर मैंने इसमें भर दिया। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। इसमें मैंने सॉल्ट डाला है, मैंने एक से सवा टीस्पून डाला है। आपको चाहिए तो आप एक डालिए, आप पहले थोड़ा कम डालिए। रेड चिली पाउडर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च लिया है तो इसलिए इसका कलर अच्छा आएगा। थोड़ा सा हल्दी लिया है और ये राई ली है, इसी से ही अचार जो है खट्टा बनेगा। तो इसे मैंने एक और आधा और लेके वन एंड हाफ टी स्पून लिया है। तो इतना डालूंगी मैं तो परसों तैयार हो जाएगा। अगर आपको कल ही खाना है तो आप थोड़ा सा राई ज़्यादा डालिए, लेकिन फिर वो अचार खट्टा बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाएगा। और ये जो राई है ये अगर आपको पाउडर नहीं मिल रहा है तो जो पीला राई मिलता है उसको पीस के घर में ही आप उसका राई का पाउडर तैयार कर सकते हैं।
तो मेरा एडवाइस है कि राई पहले ही आप बहुत ज़्यादा ना डालें, जितना मैंने डाला है उतना ही डालिए, नहीं तो आप इसे ज़्यादा दिन खा नहीं पाएंगे, बहुत ज़्यादा वो दो दिन में खट्टा हो जाएगा। अब लहसुन भी डाल दिया और उसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब आप इस जार को साइड में रख दीजिए और अब हम इसके लिए हम पानी तैयार करेंगे। ये देखिए, ये सब मिक्स हो गया, मसाले लग गए इसमें। अब ये जार इसे रख दीजिए। लाल मिर्च अगर आपको और चाहिए, आपको थोड़ा तीखा पसंद है तो आप डाल सकते हैं। तो आप जो भी है आपका बनने के बाद भी आपको लग रहा है कि नमक थोड़ा कम है, कुछ कम है, तो आप मसाला ऐड कर सकते हैं। अब मैंने एक से डेढ़ गिलास पानी गर्म कर लिया और उसे मैं अच्छे से ठंडा होने दूंगी। अच्छे से पानी ठंडा होने के बाद हम इसे जार में डाल देंगे। पानी इतना डालना है कि पूरी, पूरी गाजर इसमें डूब जाए। तो ठंडा होने के बाद ही आप पानी डालिए। तो पानी डाल के हमने इसे ऐसे मिक्स कर लिया। अब आप इस जार को रख दीजिए। अब दिन में एक दो बार इसे आप मिला लीजिए और देखिए ये नेक्स्ट टू नेक्स्ट डे gajar ka Aachar तैयार है।